तो भाइयों आज हमारे पास मारुति स्विफ्ट का 2024 Model एंड ये इस कार का Top Model रहने वाला है जिसका नाम है ZXI plus variant. और आज की इस video में हम इस कार का कंप्लीट डिटेल रिव्यू करने वाले हैं। कार के क्या क्या प्राइस रखे गए हैं, कैसे कार के लुक्स रहने वाले हैं, कार के अंदर क्या क्या फीचर्स मिल जाते हैं और इंजन Specification, मतलब कंप्लीट डिटेल रिव्यू करने वाले हैं इस कार का। तो वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा, वीडियो काफी ज्यादा इन्फॉर्मेटिव रहने वाली है। सबसे पहले गाइस इस कार के प्राइस के बारे में बात कर लूँ तो इस कार के स्टार्टिंग एक्स शोरूम प्राइस रखे गए हैं six point fifty two lakh rupees ex showroom price, जिसमें इसका बेस मॉडल यानी कि LXI मॉडल आ जाएगा एंड ये है ZXI plus variant जो कि आपको 8.84 lakh के समथिंग एक्स शोरूम प्राइस पर पड़ जाएगा। एंड इसका AGS वाला मॉडल आता है, ये मैनुअल वाला वेरिएंट देख रहे हैं आप, एंड ऑटोमेटिक वाला वेरिएंट जो है पूरे पूरे एक लाख रुपए महंगा पड़ता है, मतलब एक लाख से कम थोड़ा सा महंगा पड़ता है, लगभग लगभग नौ पॉइंट चालीस लाख रुपीज़ के एक्स शोरूम प्राइस पर वो मिल जाएगा। बाकी गाइस अभी मेनली बात कर लेता हूँ कार के इंजन Specification के बारे में। तो इस कार के अंदर मिलता है 1.2 लीटर का डुअल जेट टेक्नोलॉजी वाला पेट्रोल इंजन जो कि 89 bhp की पावर जनरेट करता है एंड 113 Nm का टॉर्क जनरेट करने में इस कार का इंजन सक्षम भी है। बाकी कार फ्रंट व्हील ड्राइव रहने वाली है एंड कार का माइलेज जो है वो काफ़ी बढ़िया रहने वाला है। कंपनी क्लेम करती है 22 के एम पी एल के समथिंग इसका माइलेज, बट ये इजीली आपको 25 तक का माइलेज निकाल कर देती है। एंड इंजन भी काफ़ी ज़्यादा स्मूथ एंड रिफाइंड रहने वाला है, तो इंजन में कोई वाइब्रेशन वगैरह नहीं है और राइडिंग क्वालिटी भी इस कार की काफ़ी बढ़िया मानी जाती है। कार के अंदर हमें आइडल स्टार्ट स्टॉप के फीचर मिल जाते हैं, 5 स्पीड गियर बॉक्स के मैनुअल ट्रांसमिशन के साथ ही अवेलेबल है एंड ये मैनुअल वाला ही वेरिएंट आप देख रहे हैं। एंड ऑटोमेटिक के यानी कि AGS वाला जो वेरिएंट है उसके अंदर भी अवेलेबल आती है, ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन के साथ अवेलेबल है। बाकी कार की ग्राउंड क्लियरेंस है 163 mm की, जो कि इन रोड के हिसाब से, इंडियन रोड्स के हिसाब से एकदम परफेक्ट है। एंड कार का व्हील बेस भी अच्छा खासा है जो कि है 2450 mm का। बाकी अभी मेनली बात कर लेते हैं कार के एक्सटीरियर लुक के बारे में और शुरुआत करते हैं कार के फ्रंट लुक से। सबसे पहले तो फ्रंट से देखने में कार काफ़ी बढ़िया लगती है एंड सबसे पहले आपको हेलोजन का सेटअप मिल जाता है, हेलोजन में आपको इंडिकेटर्स मिल जाते हैं एंड हेलोजन में आपको रिफ्लेक्टर बेस्ड हेडलैम्प्स मिल जाते हैं। और नीचे की साइड आपको फॉग लैम्प की प्लेसिंग मिल जाती है विद क्रोम गार्निशिंग के साथ ही, इसके साथ ही मिलती है, कोई एक्सेसरीज का पार्ट नहीं है add on. And black out इसकी फ्रंट ग्रिल मिल जाती है विद क्रोम एसेंट के साथ ही, सुजुकी का लोगो मिल जाता है। ये रेडिएटर ग्रिल के एयर डैम्स काफ़ी बड़े बड़े दिए गए हैं। नीचे की साइड कोई स्किड प्लेट वगैरह यहाँ पर नहीं मिलती है, आफ्टर मार्केट या एक्सेसरीज में लगवा सकते हैं। And overall front look car कुछ टाइप के हैं। एंड बात करते हैं अभी साइड लुक के बारे में। सबसे पहले इसके वाइपर देखेंगे तो यहाँ पर वाइपर सिंपल वाले ही मिलते हैं। बाकी कार साइड से देखने में काफ़ी बढ़िया लगने वाली है। कार का व्हील बेस अच्छा खासा है, उस वजह से अंदर की साइड अच्छा खासा स्पेस भी बन जाता है। नंबर्स के अकॉर्डिंग इसका व्हील बेस है 2450 mm का, जो कि काफ़ी अच्छा खासा है इस सेगमेंट के हिसाब से। एंड बात करेंगे अब इसके कार के टायर्स के बारे में, तो यहाँ पर आपको अलॉय व्हील्स मिल जाते हैं। आर फिफ्टीन इंचज़ के यहाँ पर अलॉय व्हील रहने वाला है। टायर की प्रोफाइलिंग वगैरह आप देख सकते हैं। फ्रंट साइड डिस्क ब्रेक मिल जाते हैं, सिल्वर कलर के ये अलॉय व्हील्स रहने वाले हैं और सुजुकी का लोगो बीचों बीच मिल जाता है। बाकी अलॉय व्हील का डिजाइन आपको देख सकते हैं कुछ टाइप का मिलता है एंड मड फ्लैप वगैरह प्रॉपर मिल जाता है। कोई भी क्लैडिंग्स वगैरह की वर्किंग यहाँ पर नहीं देखने को मिलती है। फेंडर के ऊपर इंडिकेटर नहीं है क्योंकि ओ पर यहाँ पर दिया गया है। बॉडी कलर यहाँ पर ओ मिल जाते हैं। बाकी डोर हैंडल्स भी यहाँ पर बॉडी कलर में ही देखने को मिलते हैं विद रिक्वेस्ट सेंसर पैसेंजर की साइड भी। इंटीरियर इस कार का ब्लैक एंड बीच फिनिशिंग के साथ मिलता है। काफ़ी स्पीशियस इंटीरियर है। अभी इंटीरियर के बारे में बात करेंगे। उससे पहले इसकी साइड लुक के देखेंगे तो यहाँ पर बी पिलर आपको ब्लैक आउट मिल जाता है, कोई रूफ रेल्स वगैरह यहाँ पर नहीं मिलते हैं। शार्क फिन एंटीना नहीं है, सिंपल वाला ही एंटीना मिलता है। एंड ओवरऑल साइड लुक कुछ टाइप के हैं। बात करते हैं अभी रेयर लुक के बारे में। रेयर से देखने में कार काफ़ी ज़्यादा स्टाइलिश मिल जाती है। पीछे की साइड भी आपको क्रोम गार्निशिंग की वर्किंग देखने को मिल जाती है विद सुजुकी का लोगो एंड डिजायर की बैजिंग भी मिल जाती है। डिजायर की बैजिंग भी यहाँ पर आपको क्रोम एसेंट के साथ ही देखने को मिल जाती है, जो कि दिखने में काफ़ी अच्छी लग रही है। रेयर लाइट सेटअप के बारे में बात करें तो यहाँ पर आपको हेलोजन में इंडिकेटर्स वगैरह मिल जाते हैं, डीआरएल्स मिल जाते हैं एंड चार पार्किंग सेंसर्स मिल जाते हैं नीचे की साइड। बाकी कोई भी रिफ्लेक्टर्स वगैरह यहाँ पर नहीं है, बस यहाँ पर आपको हाई माउंट स्टॉप लैंप मिल जाता है, डिफॉगर मिल जाते हैं एंड वाइपर भी यहाँ पर नहीं है। वाइपर वॉशर इस मॉडल के अंदर या किसी भी डिज़ायर के किसी भी मॉडल के अंदर नहीं मिलता है। नीचे की साइड आपको रिफ्लेक्टर्स मिल जाते हैं, नॉन फंक्शनिंग में ही रहने वाले हैं। बात करते हैं अभी कार के बूट स्पेस के बारे में, तो नंबर्स के अकॉर्डिंग 378 लीटर का इसका बूट स्पेस रहने वाला है। आराम से यहाँ पर आपके चार बैग इजीली आ जाएंगे, तीन से चार बैग एंड लैंप वगैरह प्रॉपर मिल जाता है यहाँ पर हेलोजन के अंदर ही ऑफकोर्स। टूल किट वगैरह प्रॉपर दी जाती है, कोई भी बॉटल होल्डर वगैरह पीछे की साइड जो है नहीं दिया जाता है। तो ओवरऑल बूट स्पेस भी इसका काफ़ी ज़्यादा स्पीशियस रहने वाला है। नीचे की साइड आपको स्पेयर व्हील की प्लेसिंग मिल जाती है, ये आपको स्पेस सेवर में ही मिलता है, आर फोर्टीन इंचेस वाला ही, जैसे कि बाहर वाले टायर है, स्टील रिम्स में ही मिलता है ऑफकोर्स। स्पेयर टायर यहाँ पर आपको कोई भी एलॉय व्हील में नहीं मिलता है। ऊपर की साइड ही पूरा एक्सपोज पड़ा है, यहाँ पर कोई अगर कवरिंग वगैरह लगा देती कंपनी तो ज़्यादा बेटर होता। तो ओवरऑल कार का रेयर लुक कुछ टाइप का आने वाला है, काफ़ी ज़्यादा बढ़िया इसका रेयर लुक लगता है। आपको कैसा लगता है कॉमेंट्स में बताएं।
एंड अभी बात कर लेते हैं कार के इंटीरियर के बारे में। तो गाइस डोर कुछ इस टाइप का रहने वाला है इसका, बिल्कुल ब्लैक एंड बीच फिनिशिंग के साथ ये रहने वाला है। सॉफ्ट टच मटेरियल यहाँ पर ये मिल जाता है कंप्लीटली। और यहाँ पर आपके all four power window controls मिल जाते हैं फ्रंट साइड ऑटोमेटिक में, एंड लॉक अनलॉक के फीचर यहीं पर ही देखने को मिल जाता है। Electrically adjustable O R M with auto folding के फंक्शन के साथ ही दोनों ही साइड के ओ आर एम यहीं से कंट्रोल हो जाएंगे। बाकी ये वुडन फिनिशिंग का टेक्सचर यूज़ किया गया है जो कि काफ़ी प्रीमियम बनाता है इसकी फिनिशिंग को। And bottle holder, magazine holder मिल जाता है। स्पीकर की प्लेसिंग यहीं पर ही है। टोटल छः स्पीकर मिल जाते हैं इस गाड़ी के अंदर। बाकी ड्राइवर साइड की सीट आपको हाइट एडजस्टमेंट के साथ ही मिलती है। अभी ये अंदर बैठ के बात करते हैं इस कार के।
तो भाइयों अभी मेनली बात कर लेते हैं कार के इंटीरियर के बारे में। तो यहाँ से आप देखेंगे तो आपको engine push start stop button मिल जाता है इधर की साइड, इसको प्रेस करेंगे एंड कुछ इस टाइप का इसका इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर रहने वाला है। सेमी डिजिटल में रहने वाला है ऑफकोर्स। टैकोमीटर आपको मिल जाता है कम्प्लीटली एनालॉग में एंड यहाँ पर स्पीडोमीटर भी 220 मैक्सिमम स्पीड के साथ एनालॉग में ही मिलता है। एंड बीच की साइड जो डिस्प्ले देख रहे हैं यहाँ पर आपको बेसिक इन्फॉर्मेशन सभी कुछ शो हो जाती हैं। इन बटन्स के थ्रू आप इसके माइलेज की इन्फॉर्मेशन वगैरह को चेक कर सकते हैं, एवरेज स्पीड वगैरह and trip A trip B वगैरह की इन्फॉर्मेशन शो हो जाती है। यहाँ पर आपको ऊपर की साइड सभी टाइप की वार्निंग्स वगैरह भी शो हो जाती हैं, लो फ्यूल वार्निंग्स वगैरह। एंड यहाँ पर फ्यूल गेज डिजिटल में दिया हुआ है एंड इंजन टेम्परेचर गेज मिल जाता है, डिजिटल टाइम मिल जाता है, वॉच जो आप कह सकते हैं। एंड इधर की साइड आपको ट्रैक्शन कंट्रोल का बटन मिल जाता है एंड यहाँ पर आपको हेडलैम्प लेवलर मिल जाता है।
और इधर की साइड आपको एसी वेंट मिल जाते हैं, जिनकी थ्रो भी काफ़ी डिसेंट है। एंड ये वाले जो है डीफॉगर का काम करते हैं इधर की वाले शीशे के लिए, जिसकी विजिबिलिटी जो है यहाँ पर जो है काफ़ी ज़्यादा अच्छी आती है, तो जो कि काफ़ी बढ़िया चीज़ है। एंड यहाँ पर ट्विटर्स मिल जाते हैं, स्पीकर भी मिल जाते हैं इधर की साइड। बाकी इस कार के अंदर टोटल छः स्पीकर रहने वाले हैं, चार स्पीकर और दो ट्विटर्स देखने को मिल जाते हैं। एंड ये सेवन इंचेस का स्मार्ट इंफोटेनमेंट सिस्टम मिल जाता है, जिसके अंदर आपको सभी टाइप की कनेक्टिविटी एंड बेसिक फीचर मिल जाते हैं। वायरलेस में आपको एंड्रॉइड ऑटो यहाँ पर नहीं मिलता है, एप्पल कारप्ले वगैरह सब कुछ आपको जो है वायर्ड में कनेक्टिविटी के साथ मिल जाता है। बाकी यहाँ पर आपको सभी टाइप की इन्फॉर्मेशन वगैरह शो हो जाती है, कनेक्टिविटी फीचर्स वगैरह यहीं पर ही शो हो जाते हैं। एंड ये सेवन इंचज़ की स्मार्ट रहने वाली है, कम्प्लीटली फुल्ली टच स्क्रीन में ही ये रहने वाली है। बाकी नीचे की साइड आप देखेंगे तो यहाँ पर आपको एसी के कंट्रोल्स मिल जाते हैं एंड यहाँ पर ऑटोमेटिक क्लाइमेट कंट्रोल मिल जाता है ऑफकोर्स, जो कि एक काफ़ी बढ़िया ऑप्शन है। एंड ये डिस्प्ले के अंदर जो है सभी टाइप की इन्फॉर्मेशन वगैरह शो हो जाती है। बाकी स्टीयरिंग व्हील की बात करूँ तो यहाँ पर आपको राउंड शेप में स्टीयरिंग व्हील मिल जाता है, यहाँ पर आपको वुडन फिनिशिंग भी मिल जाती है। इधर की साइड देखेंगे तो यहाँ पर आपको कॉल कट एंड रिसीव के बटन मिल जाते हैं, स्टीयरिंग मॉडल से भी कंट्रोल मिल जाते हैं वॉल्यूम अप एंड डाउन के। एंड इधर की साइड से आप गाने वगैरह चेंज कर सकते हैं। यहाँ पर वाइपर कंट्रोल है एंड यहाँ पर हेडलैम्प के कंट्रोल है। ऑटोमेटिक हेडलैम्प इस मॉडल में नहीं मिलते हैं ऑफकोर्स, इवन इस कार में ही जो है ऑटोमेटिक हेडलैम्प का फीचर अभी तक नहीं आया है। एंड डैशबोर्ड लेआउट कार का कुछ इस टाइप का रहने वाला है, ब्लैक एंड बीच फिनिशिंग के साथ। एंड ये वुडन फिनिशिंग का टेक्सचर यहाँ पर यूज़ किया गया है, जो कि कंप्लीट हार्ड प्लास्टिक मटीरियल का ही यूज़ किया गया है यहाँ पर। ओवरऑल एसी वेंट की प्लेसिंग इधर की साइड है एंड नीचे की साइड देखेंगे यहाँ पर आपको पावर सॉकेट मिल जाता है ट्वेल्व वोल्ट का। एंड इधर की साइड आपको A U X and U S B port वगैरह के आप कनेक्टिविटी के फीचर मिल जाते हैं, जिसके थ्रू आप स्क्रीन को कनेक्ट कर सकते हैं। एंड यहाँ से आप चार्ज कर सकते हैं, यहाँ पर अपना फ़ोन वगैरह कुछ भी रख सकते हैं। चाबी कुछ टाइप की जैसे कि मैंने आपको दिखाया, ट्विन कप होल्डर्स मिल जाते हैं, यहाँ पर आपकी चाबी प्लेस कर सकते हैं अपने हिसाब से। एंड यहाँ पर आपको फाइव स्पीड गियर बॉक्स का मैनुअल ट्रांसमिशन मिल जाता है एंड ऑटोमेटिक के ऑप्शन के साथ भी ये जरूर अवेलेबल रहने वाली है। सीट की क्वालिटी की बात करूँ तो यहाँ पर आपको ये फैब्रिक सीट अपॉस्ट्रोफी देखने को मिल जाती है एंड ये बीच कलर की फिनिशिंग के साथ दी गई है, जो ये काफ़ी अच्छी लग रही है इस कार के अंदर। एंड ग्लव बॉक्स इसका डिसेंट स्पेस के साथ मिल जाता है, कोई भी लैंप वगैरह नहीं है ऑफकोर्स अंदर की साइड। एंड यहाँ पर आप देखेंगे तो यहाँ पर आपको I R V M भी नॉर्मल वाला ही मिलता है, ऑटोमेटिक डिमिनिशिंग मोड के साथ जो आता है वो यहाँ पर नहीं मिलता है। सनरूफ तो यहाँ पर ऑफकोर्स नहीं आती। एंड इधर की साइड आपको लैंप मिल जाता है और इधर की साइड आपको जो है माइक की प्लेसिंग मिल जाती है। फ्रंट सीट की साइड कोई मिरर नहीं है, बस टिकट होल्डर मिल जाता है। ड्राइवर साइड तो वो होता ही नहीं है। एंड इधर की साइड आपको मिरर भी मिल जाता है और इधर की साइड आपको हैंडल्स मिल जाते हैं प्रॉपर और एडजस्टेबल हेडरेस्ट आपको आगे भी और पीछे की साइड भी मिल जाती है। बाकी फ्रंट साइड का कंफर्ट काफ़ी ज़्यादा अच्छा है। आर्मरेस्ट वगैरह इस मॉडल के अंदर नहीं आती हैं ऑफकोर्स, आप आफ्टर मार्केट लगवा सकते हैं तो बात अलग है। बाकी कंफर्ट के मामले में ये कार काफ़ी ज़्यादा अच्छी है। फ्रंट साइड कंफर्ट भी काफ़ी अच्छा खासा बच रहा है, स्पेस भी काफ़ी अच्छा खासा है। आ, कार ऐसी बंदी बंदी नहीं लगती जब अंदर बैठते हैं, काफ़ी ज़्यादा ओपन ओपन मतलब एयरी एरी कैबिन इसका रहने वाला है, जो काफ़ी अच्छा लगता है। एंड खासकर ये बीच कलर की फिनिशिंग के साथ जो है और भी ज़्यादा इनहेंस होता है और बिल्कुल डार्क एलिमेंट का यहाँ पर यूज़ नहीं दिया, जो कि आंखों को सुकून देता है। बीच फिनिशिंग के साथ ज़्यादा आंखों को सुकून मिलता है।
बाकी पीछे की साइड आपको हार्ड प्लास्टिक मटेरियल का ही यूज़ होते हुए देखने को मिल जाता है डोर के ऊपर। यहाँ पर आपको बॉटल होल्डर मिल जाते हैं एंड स्पीकर की प्लेसिंग मिल जाती है। कोई भी ट्विटर्स पीछे की साइड जो है नहीं रहने वाले हैं, कोई सब वूफर वगैरह भी नहीं है of course. Power window controls मिल जाते हैं, क्रोम हैंडल्स मिल जाते हैं ये। बाकी फैब्रिक सीट्स मिल जाती हैं ऑफकोर्स। एंड पीछे की साइड आपको आर्मरेस्ट भी मिल जाती है इस मॉडल के अंदर, एडजस्टेबल हेडरेस्ट मिल जाती है, सीट बेल्ट तो प्रॉपर दी हुई है। और यहाँ पर स्पेस के बारे में बात करूँ तो यहाँ पर अच्छा खासा स्पेस मिल रहा है, नी रूम भी अच्छा खासा है मेरे हिसाब से। आगे वाली सीट को मैंने पूरा पीछे के करने के बावजूद भी इतना ज़्यादा स्पेस जो है बच रहा है। और यहाँ पर हेडरूम की भी कोई कमी नहीं रहने वाली है, मेरे हाइट के हिसाब से जो है हेडरूम डिसेंट इनफ जो है मेरे हिसाब से बच रहा है। और अंडर थाई सपोर्ट भी इस मॉडल के अंदर अच्छा खासा मिल जाता है ऑफकोर्स। फैब्रिक सीट रहने वाली है तो कोई भी कंफर्ट के मामले में कोई भी दिक्कत नहीं आने वाली है। लॉन्ग राइड्स पर भी ये कार एकदम परफेक्ट परफॉर्म करती है। पीछे की साइड आपको रेयर एसी वेंट मिल जाते हैं, पावर सॉकेट मिल जाता है ये ट्वेल्व वोल्ट का, एंड इधर की साइड अपना फ़ोन वगैरह भी रख सकते हैं।
तो भाइयों अगर आप भी कोई कार देख रहे हैं सात आठ लाख के बजट में तो ये कार आपके लिए बेस्ट ऑप्शन हो सकती है। कार की सेफ्टी रेटिंग थोड़ी कम है बट यहाँ पर कंफर्ट जो है पूरा मिल जाता है। एंड इस प्राइस रेंज पर ये सेडान कार काफ़ी ज़्यादा परफेक्ट रहने वाली है आपके लिए। कार के अंदर हमें सभी टाइप के डिसेंट फीचर मिल जाते हैं, अच्छे खासे लुक्स मिल जाते हैं एंड कंफर्ट भी अच्छे लेवल का रहने वाला है। बाकी अभी आप मुझे कमेंट करके बताइएगा कि मारुति डिज़ायर आपको कैसी लगती है। एंड अगर आप भी इस कार को लेने के बारे में सोच रहे हैं या फिर आपको कोई फ्रेंड या फैमिली मेम्बर इस कार को लेने के बारे में सोच रहा है तो इस वीडियो को अपने उस दोस्त के साथ जरूर शेयर कीजिएगा। ये वीडियो उसके लिए काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल हो सकती है। बाकी गाइस ऐसी इन्फॉर्मेटिव वीडियोस मैं लाता रहता हूँ, तो मेक श्योर आप चैनल से कनेक्टेड रहिएगा एंड चैनल को सब्सक्राइब करके रख लीजिएगा। तो मिलते हैं अपने अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।